पूरी वीडियो देखने के लिए अपनीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में डला हो उसका वहां पे जाके आप टच करो अब वीडियो पे पहुंच जो बचाहोगे फिर देख लेना अप अब देखो यहार जो आपने जंगल वाले बताया था न कि वह क्या से करना है वैसी आपको जैसे कि पहले आपको में background set करना है just based background इसमें मतलब आप dark to medium tone का use करो जैसे देखो उपर से भी मैं dark से लेके medium tone तक गया हूं मतलब light tone तक dark, medium and light use करना होता है और नीचे से भी देखो yellow फिर उससे light फिर उससे light जाके Turkish blue और yellow दोनों को mix कर दिया तो आपको ये काम करना है फिर उसके बाद देखो आपको क्या करना है नीचे से ना फिर background को देना है और इसके ओपर चढ़ाना इस लेयर के ऊपर ठीक है तो जैसे yellow और ये ना उधर से तो yellow को करो और Turkish blue से ना थोड़ा-थोड़ा yellow मिक्स करते हुए करो जैसे देखो मैं yellow मिक्स करता हुआ कर रहा हूँ क्योंकि पीछे background मतलब yellow मिक्स यलो background सुखा नहीं है ना तो उसी में है मतलब वो खुद ही mix हो जाएगा ठीक है अब देखो यह orange से ऐसे building निकाला और फिर उसमें red mix कर दिया यह थोड़े आगे वाले building है तो अब मैंने बताये था ना जैसे जंगल वाले background है तो मैंने Turkish blue में ही dark थोड़ा सा हलका सा dark उससे tone यह building बनाए अब देखो आगे वाले building जैसे पेड़ वेड़ किया था तो आगे वाले पेड़ जो dark वाले बनाए थे मैंने मतलब आगे या फिर जाड़ी वाड़ी या पत्ते और जो dark बनाए वो मैंने बताये था ना कि सा dark वाले building तो आगे वाले building है और पीछे वाले building light color में होगी ठीक है तो यह चीज़ होता है अब हलकी बहुत ऐसी detailing वागेरा करतो ठीक है जैसे पत्ते बनाते ना तो उस वक डिटेलिंग जो करते एंड में एकदम वाले detailing yellow वागेरा से या थोड़े यासे white वागेरा की line डाल देरा तो डिटेलिंग सो जाएगी जैसे और इंज वागेरा कर रहा हो यह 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 अपलाई कर रहो ना यह सब चीज़े है यह detailing का पार्ट है ठीक है यार एक तो ना बाहर बारी शूरी बहुत जादा तो अगर आवाज आ रही हो तो उसके लिए sorry ठीक है अब देखो यह ना यह जो background कर रहो में इसमें आप क्या करना ब्लैक में ना ग्रे मिक्स मता वाइड मिक्स करना और ग्रे कलर बना के पानी से करना background ठीक है तो इसमें मे अब थोड़े ऐसा लगया जैसे buildings में light चल रही है ठीक है और बाकी तो बिल्कुली खत्म है वो बताऊंगा meaning आपको अब यह वाला background देखो इसमें मैंने बस Persian blue यूज करा है और सेम वही process यूज करूँगा जैसे पिछला background करना वैसी जैसे देखो उपर dark नीचे से orange लिया फिर बीच में white कर दूँगा ठीक है और medium के लिए yellow यूज किया था ठीक है तो सेम प्रॉसेस यूज कर और यह हो गया और फिर इस से उसके बाद blue से ज़स्ट पीछे वाली buildings बिनाऊंगा फिर उसके बाद आगे वाली buildings के लिए black वगेरा या फिर dark blue यूज करूँगा यही स कर दो कर दो कर दो तो चलो यार पेंटिंग कंप्लीट होने वाली है तो मैं आपको मतलब भी बता देता हूँ जैसे देखो यह पूरी पेंटिंग चार पार्क में डिवाइड़ है तो राइट वाला जो राइट बॉटम पार्ट है ना वो उसमें क्या है कि मतलब वहां से पेंटिंग स्टार्ट हो रही है ठीक है और वो ना हमारे नेचर को शो कर रहा है और एक बीच में वाज बनाऊंगा ठीक है वो ना clockwise ऐसे घूम रहा है तो यह पूरा जो सीन है वो clockwise घूम रहा है ठीक है ज़से देखो यहां से नेचर से तो फुल सांस ले रहा तो घूम रहा तो अच्छी तरह है लेकिन बाद में क्या वह नीचे ना पूरे पानी में पुलीशन कर दिया बंदू ने तो उसकी वज़े से ना उसको मतलब मूँ उपर करके रखना पड़े रहा सांस लेने के लिए ठीक है फिर नेक्स्ट एडिया में क्या शो हो रहा है किना मतलब तुम्हारे पास ना अब कुछ नी बचा सब कुछ जलवल गया सब खतम हो गया तो यह चीश्च शो हो रहा है तो चलो यार पेंटिंग हो गई है फाइनली कंप्लीट पेंटिंग कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना मुझे थैंक यू मैं वाइ